हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, आज के वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों को math honours model paper solution का पेपर टू आप लोगों को डिस्कशन करने वाली हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को एक से लेकर 250 तक सभी क्वेश्चनों का आंसर बता चुकी हूँ। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो प्लेलिस्ट में जाइए और आप लोगों को सभी वीडियो मिल जाएंगे। ओके, अगर चैनल पे कोई भी स्टूडेंट न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पे मिल जाए। और मुझसे डायरेक्ट कनेक्ट होने के लिए आप लोग टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए ताकि आप लोग को ग्रुप में कोई भी मैसेज कीजिएगा, मतलब कि कब कौन सा वीडियो आएगा तो मैं आप लोगों को बता पाऊँगी कब कौन सा आएगा। तो आप लोग टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए। ओके, तो हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप लोग वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए। ओके, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो में जो भी एडवर्टाइजमेंट आएगा उसको पूरा देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 251 क्या है, a equation of the second degree in X Y Z in which coefficient of X square Y square Z square are equal and does not contain any terms products X Y Y Z Z X represents. तो आप लोगों को पता होगा जब हम लोगों का X square Y square Z square का कोफिशिएंट इक्वल होता है ना, और वो कोई भी इस टाइप का नहीं कंटेन करता है, तो वो आप लोगों का होता है सर्किल। तो 251 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, equation of the sphere passing through the point alpha zero, alpha zero zero और जीरो बीटा जीरो और zero zero gamma and origin is given by. तो देखिए मैं आप लोगों को स्फीयर का आप लोगों को इक्वेशन बताई हुई हूँ, आप लोगों को याद होगा स्फीयर का इक्वेशन क्या होता है, X square plus Y square plus Z square equal to R का स्क्वायर। ओके, तो आप लोग एक बार इस पॉइंट को, एक बार इस पॉइंट को, एक बार इस बार इस पॉइंट को, तीनों पॉइंट को पुट करके जब क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा तो आप लोग का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो करेक्ट आएगा। ओके, तो 252 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 252 समझ में आ गया। अब हम लोग देखेंगे 253 number question. A sphere of a constant radius K passes through the origin and meets the axis at A B C. The centroid of a triangle A B C lies on the sphere. तो देखिए इसको बनाने के बाद अगर आप लोग स्फीयर पढ़े होंगे तो आप लोगों को पता होगा इसका क्या आता है। तो इसका रिजल्ट जो ऑप्शन नंबर सी है ना वो आता है, इसको सॉल्व करना पड़ता है। ओके, तो 253 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। देखिए 254 क्या है, section of a sphere by a plane. तो इसमें बोल रहा है स्फीयर जो है उसके सेक्शन जो होता है ना, अगर प्लेन से कट करते हैं तो आप लोगों को क्या बनता है, तो आप लोगों को वो सर्किल बनता है। ओके, कट कर कीजिएगा तो आप लोगों का 254 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा 254 का।
देखिए 255 क्या, if the radius of the circle is less than the radius of the sphere this circle is a, तो आप लोगों का इसका आंसर होगा, देखिए अगर आप लोग कोई स्फीयर लेते हैं और एक सर्किल है तो इसका रेडियस कम है इसके रेडियस से, तो आप लोग क्या बोल सकते हैं, वो जो सर्किल होगा ना वो एक स्मॉल सर्किल होगा। तो फिर 255 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए 256 क्या है, if the radius of the circle is equal to the radius of the sphere of the circle is called. तो देखिए अगर आप लोग का रेडियस ऑफ सर्किल और रेडियस ऑफ स्फीयर दोनों बराबर है तो आप लोगों का क्या होता है, आप लोगों का होता है ग्रेट सर्किल। तो 256 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए 257 क्या आप लोगों का, इफ द रेडियस ऑफ, देखिए तीनों क्वेश्चन आप लोगों को सिमिलर ही है, 255, 256, 257। बस देखिए एक बोल रहा है अगर सर्किल कम है मतलब सर्किल का रेडियस कम है तो आप लोगों का स्मॉल सर्किल हो जाएगा, सर्किल का रेडियस बराबर है तो आप लोगों का ग्रेट सर्किल हो जाएगा, अगर सर्किल का रेडियस बड़ा है तो क्या हो जाएगा, तो देखिए if the radius of the circle is greater than the radius of the sphere of the circle is called. तो इसका देखिए, इसका मुझे लग रहा है इसका सी भी हो सकता है और डी भी हो सकता है, ये दोनों तो नहीं होगा। ये कब होता था, जब आप लोगों का सर्किल लेस देन कम होता था तो ओके, और इस ये कब होता था, देखिए क्वेश्चन नंबर 255, 255, 256, 257 ध्यान से देखिए। फर्स्ट में बोल रहा है आप लोगों से, जस्ट वेट दिखाई देना तो चाहिए, हाँ अब सही है। देखिए 255 में क्या बोल रहा है, अगर सर्किल कम है, रेडियस सर्किल का रेडियस कम है और स्फीयर का रेडियस ज़्यादा है, तो सर्किल का रेडियस अगर कम होता है तो वो स्मॉल सर्किल हो जाता है। अगर सर्किल का रेडियस बराबर है तो आप लोगों का ग्रेट सर्किल हो जाता है। अगर आप लोगों को क्या बोलते हैं, अगर सर्किल का रेडियस बड़ा हो जाएगा तो क्या होगा, तो देखिए इसका मुझे तो लग रहा है सी या डी होगा, आप लोग कंफर्म करके बताइएगा क्या होगा। ऐसे मेरा आंसर 257 का ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए 258 क्या आप लोगों का, the curve of intersection of two sphere is, तो टू दो स्फीयर के इंटरसेक्शन क्या होता है, तो आप लोगों का सर्किल होता है। तो 258 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 259 क्या है, a line which meets a sphere in two coincident point is called the, तो आप लोगों का ये क्या होता है, tangent line to the sphere. देखिए ये सभी तो बेसिक चीज़ें आप सभी को पता ही होगा, मतलब ये सभी थ्योरेटिकल है, इसमें कुछ भी सॉल्व नहीं करने वाला, एक भी आप लोगों को लग रहा है सॉल्व करने वाला। 260 के आप लोगों का the locus of the tangent line to a sphere at a point on it is called, तो देखिए आप लोगों का क्या होता है, locus of the tangent line at a sphere at a point is called tangent line. तो 260 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 261 क्या है, the tangent plane to a sphere at any point on it, तो आप लोगों का देखिए क्या है इसमें नॉर्मल और परपेंडिकुलर दोनों बात बराबर ही है, तो आप लोग क्या हो जाएगा tangent plane to a sphere at any point on it. आप लोग दोनों में से कोई भी करेक्ट कर सकते हैं, एक ही बात है, नॉर्मल बोला या फिर परपेंडिकुलर बोले। देखिए क्या है, टू सिक्सटी टू के आप लोग का two sphere are said to be cut orthogonally if their their angle of intersection is. तो सभी को पता है ऑर्थोगोनली कब ऑर्थोगोनली जब इंटरसेक्ट करता है तो वो आप लोग का राइट एंगल होता है। ओके, वो आप लोग का राइट एंगल होता है, ये आप लोग को मैं बता चुकी हूँ बहुत बार। नेक्स्ट क्या है, two sphere this and this intersect orthogonally if. तो मैं आप लोगों को ऑर्थोगोनल का कंडीशन बहुत बार बताई हुई हूँ, याद भी करवाई हुई हूँ। Two G one G two plus two F one F two plus two F one F two equal to C one plus C two. ये आप लोगों के सर्किल के लिए हुआ करता था और स्फीयर के लिए एक और नया टर्म डब्लू एक और मतलब कि ऐड हो जाता है। यहाँ इस दोनों को कीजिए, फिर इस दोनों का, फिर इस दोनों का equal to D one plus D two. तो टू सिक्सटी थ्री का आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप लोगों का टू सिक्सटी थ्री हो गया, अब देखेंगे two sixty four. Two sixty four क्या आप लोगों का two sphere of radii R one and R two intersect orthogonally the radius of the common circle is. तो देखिए कॉमन सर्किल का रेडियस क्या होता है, अगर दोनों के दोनों रेडियस जो है आप लोग को ऑर्थोगोनल पर इंटरसेक्ट कर रहा है मतलब 90 डिग्री पे, तो आप लोग का कॉमन सर्किल का रेडियस होता है R one R two upon root under R one square plus R two square. तो टू सिक्सटी फोर का आप लोगों का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या आप लोगों का if two points P and Q are conjugate with respect to a sphere the sphere on P Q as diameter cut S is. तो आप लोगों का इसका आंसर होगा कट ऑर्थोगोनली। तो आप लोगों का टू सिक्सटी फाइव का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए टू सिक्सटी सिक्स क्या है, the locus of a point whose power with respect to sphere are equal. तो देखिए पावर ऑफ पॉइंट आप लोग पढ़े होंगे, ओके। तो आप लोगों का क्या होता है, the locus of point whose power with respect to sphere are equal to, तो आप लोगों का ये होता है रेडिकल प्लेन। तो टू सिक्सटी सिक्स का आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट होगा। टू सिक्सटी सेवन क्या आप लोगों का, the radical plane of two sphere is. तो दो रेडिकल प्लेन का स्फीयर जो होता है ना आप लोगों का, वो क्या होता है, वो आप लोगों का परपेंडिकुलर होता है। टू सिक्सटी एट क्या है, the radical plane of three sphere taken in pair pass through. तो आप लोग अगर रेडिकल प्लेन को radical plane of three sphere pair में लेते हैं तो आप लोगों को वो किससे पास करता है, तो आप लोगों को वो लाइन से पास करता है। तो टू सिक्सटी एट का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। टू सिक्सटी नाइन क्या है आप लोगों का, देखिए टू सिक्सटी नाइन क्या आप लोगों का, if every pair of sphere of the system has the same radical plane the system of sphere is said to be. तो हम लोग का क्या हो जाएगा, every pair of sphere of the system has the same radical plane the system of sphere is is said to be coaxial. तो हम लोगों का टू सिक्सटी नाइन का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
देखिए 270 क्या है, the limiting point of the coaxial system is. तो देखिए आप लोगों का कोएक्सियल सिस्टम क्या दिया हुआ है, X square plus Y square plus Z square plus two U X plus D equal to zero. तो इसमें वाई और जेड का टर्म तो नहीं दिया हुआ है, तो वाई जेड देखिएगा जिसमें जीरो होगा वही आप लोग का करेक्ट होगा। और लिमिटिंग पॉइंट में बताई थी plus minus root C zero बताई थी सर्किल में, और इसमें आप लोगों का प्लस माइनस रूट डी, यहाँ पे डी है तो डी हो जाएगा। ओके, तो 270 का आप लोग का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इसमें वाई जेड वाला नहीं है तो आप लोग का वाई जेड का टर्म जीरो होना चाहिए, तो आप लोग का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 270 का। ओके, अब देखिए आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है 271, a surface generated by a variable line which passes through a fix point and intersect a given curve is called. तो देखिए ये सब एक डिफिनीशन है जो कि आप लोग को पता होगा ही। ओके, तो आप लोग को अगर नहीं भी पता है तो इसको याद ही कर लेने में फ़ायदा है, क्योंकि डिफिनीशन है तो याद ही होना चाहिए। तो ये आप लोग का कोन का डिफिनीशन है। तो 271 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है 272 क्या है, a homogeneous equation of a second degree in X Y Z represents. तो आप लोग का एक्स वाई जेड में सेकेंड डिग्री में जो आप लोग का होमोजीनियस होता है ना, वो आप लोग को रिप्रेजेंट करता है कोन को। ओके, तो आप लोग का 272 का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है 273, the equation of B Y plus C Z plus D equal to zero. तो देखिए इसमें आप लोगों को एक्स का टर्म नहीं दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर 273 में एक्स का टर्म नहीं दिख रहा है, तो ये आप लोगों का एक्स का पैरेलल हो जाएगा। ओके, ऐसी करके देखिए इस टाइप का एग्जाम में आप लोगों का क्वेश्चन आएगा। 274 क्या है, the equation of this represents the. तो आप लोगों को 274 में वाई का टर्म नहीं दिख रहा है, तो आप लोगों का पैरेलल टू वाई एक्सिस हो जाएगा। समझ में आ रहा है अच्छे से? देखिए 275 के आप लोगों को the equation A X plus B Y plus D equal to zero represents a plane. तो क्या लगता है आप लोगों का इसका क्या होगा? अगर इसमें जेड का टर्म गायब है तो पैरेलल टू जेड एक्सिस हो जाएगा। तो चलिए अभी के वीडियो में मैं आप लोगों को 251 से लेकर 275 तक के सभी क्वेश्चनों का आंसर आप लोगों को बता दी। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। और वीडियो खत्म हो जाने के बाद जो एडवर्टाइजमेंट चलेगा उसको प्लीज़ देख लीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में मेहनत लगता है, तो आप लोग भी मेरे लिए कुछ कर ही सकते हैं। आप लोग ऐड को देख लीजिएगा। तो चलिए thanks for watching my video and thanks for coming Supriya education hub. Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा। All the best for your next exam. अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye, thank you.